हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC JE 2022 की expected cut off है वो कितनी रह सकती है, उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों पूरे डिटेल से बात करेंगे कि कितनी शिफ्टों में ये एग्ज़ाम हुई थी, कौन सी शिफ्ट का पेपर है वो टफ आया था और कौन सी शिफ्ट का पेपर है वो इजी आया था, कौन सी शिफ्ट को नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलने वाला है और कितने कितने मार्क्स पर सिलेक्शन हो सकता है, उन सभी के बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँ कि अगर आप SSC GD से संबंधित कोई अच्छी बुक ढूंढ रहे हैं तो उसकी लिंक है मैंने कमेंट बॉक्स में दे दी है। अगर आप SSC GD से संबंधित कोई अच्छी बुक खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उस बुक को खरीद सकते हैं लिंक पर क्लिक करके। मैं इस बुक की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं हमारी मेन मुद्दे के ऊपर कि SSC JE junior engineering 2022 expected cut off है वो कितनी रह सकती है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करें तो कितनी शिफ्ट में ये एग्ज़ाम हुई है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो हम बात कर लेते हैं सबसे पहले कितनी सीटों में ये एग्ज़ाम हुई है। तो दोस्तों ये जो एग्ज़ाम हुई है ये हुई है चौदह नवंबर, पंद्रह नवंबर और सोलह नवंबर। अब दोस्तों ये तीन शिफ्टों में जो एग्ज़ाम हुई है उस तीनों शिफ्टों के अंदर बात करें तो कौन सी शिफ्ट की जो कट ऑफ है, सॉरी कौन सी शिफ्ट की जो पेपर है वो टफ हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। देखिए दोस्तों, जो सबसे ज़्यादा टफ पेपर माना जा रहा है वो जो पंद्रह नवंबर को पंद्रह नवंबर को इवनिंग शिफ्ट के अंदर पंद्रह नवंबर को इवनिंग शिफ्ट के अंदर जो एग्ज़ाम हुई थी, थर्ड शिफ्ट में जो एग्ज़ाम हुई थी वो सबसे हार्ड मानी जा रही है कि उसके अंदर जो बच्चों का जो अटैम्प्ट था वो बहुत ही कम रहा है। लगभग 125 से लेकर 130 के आसपास बच्चों का अटैम्प्ट हो पा रहा है पंद्रह नवंबर को तीसरी शिफ्ट के अंदर। तो इनको दोस्तों कहीं ना कहीं नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलने वाला है। अब बात करेंगे कि सबसे इजी शिफ्ट कौन सी है, तो सबसे इजी शिफ्ट की जो बात बताई जा रही है वो है पंद्रह नवंबर को, जो पंद्रह नवंबर के अंदर जो मॉर्निंग शिफ्ट में जो एग्ज़ाम हुई है वो सबसे इजी शिफ्ट मानी जा रही है। अब वो तो रिजल्ट के ऊपर देखेंगे कि क्या रिजल्ट रहता है। अब हम दोस्तों बात करेंगे कि जो कट ऑफ है वो एग्जैक्ट कट ऑफ वो कितने के आसपास रह सकती है उसके बारे में हम बात करेंगे। चलिए दोस्तों हम बात कर लेते हैं सबसे पहले जनरल कैटेगरी की। अगर कोई जनरल कैटेगरी के अंदर कोई बच्चा है, कोई स्टूडेंट है, कोई कैंडिडेट है और उसके अगर 108 से 113 के आसपास नंबर बन रहे हैं तो उनका सिलेक्शन होने के चांसेस बनते हैं। इसमें आप प्लस माइनस टू कर लेना कि इतने नंबर के आसपास ही इसकी कट ऑफ है वो रहने वाली है। इतने नंबर बने हैं तो आपको मेंस की प्रिपरेशन कर चालू कर देनी चाहिए। अब हम बात करते हैं कैंडिडेट ओबीसी की। अगर कोई ओबीसी का कैंडिडेट है और उसके 105 से 110 के बीच में नंबर बन रहे हैं तो उनका भी सिलेक्शन होने के चांसेस इसके अंदर बनते हैं, उन्हें मेंस की प्रिपरेशन चालू कर देनी चाहिए। आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे हम बात करेंगे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर कितने नंबरों के ऊपर सिलेक्शन होने के चांसेस बनते हैं? तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर कोई कैंडिडेट है और उसके अगर 103 के आसपास नंबर बन रहे हैं, 103 के आसपास नंबर बन रहे हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर, तो उन्हें भी मेंस की प्रिपरेशन चालू कर देनी चाहिए, उनका सिलेक्शन होने के चांसेस बनते हैं। आगे हम बात करेंगे एस सी कैंडिडेट, और कोई कैंडिडेट अगर एस सी के अंदर है और उसके अराउंड सौ वन हंड्रेड यानी वन हंड्रेड के आसपास नंबर बन रहे हैं एस सी कैंडिडेट के अंदर, तो उनका भी सिलेक्शन होने के चांसेस इसके अंदर बनते हैं। अब हम बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट कैटेगरी एस टी कैटेगरी की। अगर कोई कैंडिडेट एस टी कैटेगरी का है और उसके 98 के आसपास नंबर बढ़ रहे हैं तो उनका भी इसके अंदर सिलेक्शन होने के चांसेस बनते हैं। तो दोस्तों ये था एस एस जूनियर की एक्सपेक्टेड कट ऑफ इसके आसपास रह सकती है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और चैनल परिवार चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।